किस तरह से नाय स्टेडियम भारत मता की भारत मता की तुझावर प्रधानमत्री मोधी योगी आदितनात और तमाम बी सी सी आए के जो क्वाम पदादीकारी हैं इसके अलावा दो तो हमारे क्रिकेट स्टार्स हैं सचीनते दुरकर से लेके कपील देव तक तमाम खिलाडी दवसकर भी नजर आ रहे हैं और ये कही ना कहीं एक बड़ा मौका होगा जब वारा नसी को एक अलग पहचान मिलेगी खास दौर पे खेल कूत के दुनिया में और इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम अपने आप में एक ऐसा प्लाटफॉर्म रहेगा बनारस के लिए और स क्रिकेट प्लेयर्स से मुलाकात करते वे नजर आ रहे हैं करीब 451 क्रोड की लागत आएगी इसको तयार करने में लेकिन जब ये बनकर तयार होगा अब तक अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की तो एक मात्र कानपूरी है जहां पर क्रिकेट मैच का आयोजन होता है और और इसके साथ लगातार कोशिश ये हो रही है कि किस तरह से उत्तर प्रदेश के दूसरे इलाकों में भी और भी यहां पर कई स्टेडियम से हैं लेकिन कोशिश ये हो रहे कि वनारस को भी क्रिकेट के मानचित्र में लाया जाए प्रदानमंत्री नरींद्र मोदी को आपने देखा जिन्होंने अभी एक जनसभा को समोधित किया अंतराश्चर क्रिकेट स्टेडियम का उन्होंने श्रिला न्यास किया और आप प्रदानमंत्री नरींद्र मोदी जो सभी क्रिकेटर्स वहां पर पहुंचे हुए हैं सचिन नारे के साथ, उसी उद्धोश के साथ, उन्हें ने अपने भाषन की शुरुवात की और फाइदे बताए कि इस क्रिकेट स्टेडियum के आने से कितना फाइदा काशी की जंता को मिलेगा ये सिर्फ क्रिकेट प्रेमियो के लिए एक सौगात नहीं है उनके लिए तो ही क्रिकेट खेलने का इस स्टेडियम में मौका मिलेगा, कई इंतराश्ट्र मैचेज यहाँ पर होगे, लेकिन उसके साथ-साथ जो रोजगार पैदा होगा, जो यहाँ के स्थाने लोगों के अर्थ्विवस्था बढ़ेगी, उसमें सबसे ज़्यादा फाइदा यहाँ के लोगों को भी मिलेगा, तो यह एक बड़े स्तर पर जो योजना लाई गई है, उस योजना का फाइदा सिर्फ जो अंतराश्ट्र मैच खेरते हैं या जो कुरिकेटर्स हैं, उनको नहीं होगा, बलकि उन लोगों को भी होगा, जो कि यहाँ के काशी के स्थाने लोग हैं, और प्रधानमंत्री सिर्फ यही सौगात नहीं लाए हैं, प्रधानमंत्री जो तौफियों की लिस्ट लाए हैं, उस तौफियों की लिस्ट में प्रधानमंत्री अब आगे आटल विकास विद्याले भी देंगे, जो की 1100 करोड की लागत से बन रहे हैं, तो 1600 करोड की तौ स्टेडियम ना सिर्फ वारण सी बल्कि पुर्वान्चल के युवाओं के लिए एक बर्दान जैसा होगा यह स्टेडियम जब बनकर तैयार हो जाएगा तो इसमें एक साथ 30,000 से जादा लोग बैठ करके मैट देखवाएंगे और मैं जानता हूँ जब से इस स्टेडियम की तस्वेरे बाहर आई है हर काशिवाजी गदगद हो गया है महदेव की नगरी में ये स्टेडियम उसकी डिजाइन स्वयम महदेव को ही समर्पित है इसमें क्रिकेट के एक से बढ़कर एक मैच होगे इसमें आस पास के युवाँ खिलाडियों को आंतर राष्टी स्टर के स्टेडियम में ट्रेनिंग का मोका मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाब मेरी काशी को होगा इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर झाल